स्टापलिस की सीरिल कहां हम कहां तुम्हें काफ़े इंट्रिस्टिंग और इंटेंस ड्रामा देखने को मिल रहा है सुनाक्षी अब भी उसके साथ हुए इंसिडेंट को लेकर काफी दरी हुई होती है लेकिन रोहित अपने बात उसे सुनाक्षी का मन बदलने की कोशिश करता है सगाई वाली राज सिप्पी मैंशिन में हुए ड्रामे को लेकर मीडिया वाले काफी जादा हंगावक रेट करते हैं जिसे देखकर नरेन अपसेट हो जाता है और रोनाक्षी की शादी रोकने का उनका डिसिशन और भी पक्का हो जाता है वह दूसरी और रोहन और सिप्पी फैमिली तानिया के प्रेगनेंसी के बारे में सुनकर बहुत एक्साइट हो जाते है दीपा तो कुछ जादा ही खुश होती है क्योंकि उसे लगता है कि ये खबर रोहन की जिंदगी उसके हरकतों में बदलाव लाएगी कहानी पारवती के सेट पर रोहिद को बॉडिगार्ट के गेट अप में देखतर सुनक्षी चौक जाती है वो रोहिद को बार बार हॉस्पिडल जाने के लिए रिक्वेस्ट करती है लेकिन रोहिद सुनक्षी को अपना प्रॉमिस याद दिलाता है कि चाहे कुछ भी हो जाए वो अपनी सोना को प्रोटेक्ट करेगा इन सब के चलते सेट पर पुलिस आ जाती है और हर किसी की तलाशी लेती है सर्च करने पर सगाई वाली राज जो रिंग गायब होती है वो उन्हें रोहिद के ट्रस्टेट एंप्लॉई उनके ड्राइवर रवी के पॉकेट से मिल जाती है इनिशली रोहिद इस बात को मानने से इनकार कर देता है कि रवी कलप्रिट है लेकिन इस बीच रोहिद को एक कॉल आता है जिसके बाद रोहिद का सारा रविया बदल जाता है और वो रवी को थपड मारता है रोहित ने रवी को थपड क्यों मारा वो किसका कॉल था जिसके आने के बाद रोहित का attitude चेंज हो गया सुनने में आ है कि ये सिफ रोहित की चाल है असली stalker तक पहुचने के लिए क्या रोहित की चाल काम्याप होगी वेल ये तो ही शो की बार लेकिन टेलिविजिन दिनिया के लेटिस्ट अपडेट्स ड्यूज एंड गॉसिप्स के लिए हमारी चैनल को जरू सब्सक्राइब करें